आज हम बनाने वाले हैं janmashtamispecial प्रसाद। बहुत ही खास प्रसाद है ये, इसके बिना जन्माष्टमी अधूरी है। ये जो प्रसाद आज मैं बनाने वाली हूँ बाल गोपाल की प्रिय प्रसाद है। साथ ही यह बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है हमारे हेल्थ के लिए, बनाने में इजी होती है, खाने में स्वादिष्ट होती है, सब कुछ इसमें मिल जाएगी आपको और आसानी से आप बना भी लोगे। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है junu's kitchen tadka में। तहे दिल से आप सभी का स्वागत करती हूँ मैं। आशा करती हूँ आप सभी खुश होंगे, स्वस्थ होंगे, अपना ख्याल रख रहे होंगे बहुत सारा। मेरी यही कोशिश होती है घर में रखी चीज़ों से आसान से आसान तरीके से हम खाना कैसे बना सकते हैं, नई नई तरह की चीज़ें कैसे जान सकते हैं। तो अगर आप चाहते हैं सारी चीज़ें जानना तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को क्लिक कर लें। चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। यहाँ पे मैं ले रही हूँ सेसमे सीड्स, वाइट वाली तिल। इसे हम पैन में डालकर ड्राई रोस्ट करेंगे, घी नहीं लेंगे। और बहुत जल्दी रोस्ट हो जाती है, अपनी साइज़ से फूल जाती है और खुशबू आने लगती है और हल्की सी कलर चेंज करनी है हमें, ठीक है ना जी। तो इसे एक से एक मिनट तक हम रोस्ट कर लेंगे धीमे आंच पे। इसके बाद इसी पैन में देखिए यहाँ पे रोस्ट हो गई है, इसे हम एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। उसके बाद हम इसी पैन में घी लेंगे और बाकी की सारी चीज़ें तल लेंगे। यहाँ हमने एक कप घी लेके रखा है अलग से सारी चीज़ों के लिए, उसमें से हम थोड़ा सा घी डाल लेंगे एक से डेढ़ चम्मच के करीब। और अब हम इसमें बादाम डालकर तल लेंगे। बादाम को अच्छे से हम तलेंगे ताकि इसमें अच्छे से क्रंच आ जाए। आप इसमें अपनी मनचाही ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं और जो नहीं पसंद है उसे स्किप भी कर सकते हैं। यहाँ पे हमारी बादाम रोस्ट हो गई है, तल चुकी है घी में। इसके बाद इसी घी में हम काजू भी तल लेंगे। एक साथ नहीं तलिएगा काजू और बादाम, दोनों की टाइमिंग अलग होती है तलने की, क्योंकि बादाम थोड़ा सा टाइम लेती है, काजू बहुत जल्दी हो जाती है। दोनों एक साथ डालोगे तो फिर कच्चा पक्का रह जाएगी और हमें बिल्कुल काजू को गोल्डन आने तक तलना है। देखिए बिल्कुल इस तरीके से। अब इसी में हम थोड़ा सा गोंद ले लेंगे। गोंद मैं इसलिए डाल रही हूँ क्योंकि गोंद काफ़ी ज़्यादा हेल्दी होती है, इसलिए मैं डाल रही हूँ। आप चाहे तो स्किप कर सकते हैं। गोंद को तलते वक्त ध्यान रखिएगा, फ्लेम बिल्कुल धीमी होनी चाहिए, वरना गोंद फूलेगी नहीं, टाइट रह जाएगी। गोंद अगर फूल जाएगी बहुत अच्छा सा क्रंच आ जाएगा, तो गोंद को हमें फूलने देना है। देखिए यहाँ पे अब हम फिर से एक से डेढ़ चम्मच के करीब घी लेंगे। इसमें हम मखाने भी फ्राई कर लेंगे। देखिए यहाँ पे मैंने एक कप मखाने ले लिए हैं।
आपको मैं फिर से बता देती हूँ, आपको जो अच्छा लगे आप डालें, जो अच्छा ना लगे स्किप कर दें। ऐसे मखाने की टेस्ट ना Panjiri में बहुत अच्छी आती है। हमें थोड़ा सा टाइम लगेगा मखाने को फ्राई करने में, क्योंकि मखाने में क्रंच आने में थोड़ी सी टाइम लगती है। तो तीन से चार मिनट आप ले लें और मखाने में क्रंच आने तक फ्राई करें, वरना बिल्कुल अच्छी नहीं लगेगी। जब तक इसमें क्रंच नहीं आएगी तो अच्छी नहीं लगेगी। यहाँ पे फिर से मैं आधी चम्मच घी डाली हूँ और इसमें सूखे कटे हुए नारियल जिस तरीके से मैं काटी हूँ इस तरीके से आप काट कर रोस्ट कर सकते हो, नहीं तो स्किप भी कर सकते हो। मैं बहुत थोड़ा सा ली हूँ, आप अपनी मनचाही हिसाब से ले सकते हो। देखिए यहाँ पे मैं मखाने को तोड़ के दिखा रही हूँ किस तरीके से टूट के क्रश हो गई हाथों में। तो बस इसी तरीके से आप रोस्ट कर लेना उसे। यहाँ पे हमारी नारियल भी भुन चुकी है, तल चुकी है। अब हम क्या करेंगे, उसी पैन में हम घी डालेंगे। बची हुई जितनी घी है, हमने एक कप घी ली थी, थोड़ी सी घी हमें सारी चीज़ों को तलने में लगी, बाकी आधी कप घी हम डाल देंगे। घी के मेल्ट होते ही हम इसमें आटा डालेंगे। आटा मैं कटोरी से दो कटोरी ली हूँ, कप से दो कप मान लीजिए, ठीक है ना। आप नॉर्मल किसी कटोरी से ले सकते हो या फिर आप कप मेज़रमेंट कप है तो आप उससे दो कप ले सकते हो। अब इसे हमें अच्छे से भुनना है। सबसे ज़्यादा टाइम हमें यहीं पे लगने वाली है क्योंकि आटा बहुत अच्छे से भुननी पड़ती है, ठीक है ना। दस से पंद्रह मिनट आपको आँख बंद करके आटा भुनने में लग जाएगी, थकिएगा मत और फ्लेम को हाई मत कर दीजिएगा, ठीक है ना। यहाँ पे मैं इलायची ले रही हूँ चार से पाँच हरी वाली, यहीं पे इसे कूट के हम डाल लेंगे। आप चाहें तो पाउडर डाल सकते हैं, पाउडर डालोगे तो आप बाद में लास्ट में डाल देना, ठीक है। और हम इसे भूनते रहेंगे जब तक कि ये अच्छे से भुन ना जाए, सौंधी सी खुशबू आने ना लगे और साथ ही कलर चेंज ना हो जाए। यहाँ पे हम किशमिश डालेंगे। जब हमारी आटा अच्छे से थोड़ी सी भुन चुकी होगी उसके बाद ही हम किशमिश डालेंगे, शुरू में किशमिश नहीं डालेंगे। देखिए यहाँ पे हमारे आटे की कलर चेंज होने लगी है, तो बस और थोड़ा सा हम इसे फ्राई कर लेंगे। आप उतना फ्राई करिएगा जब तक कि आटे की कलर पूरी चेंज ना हो जाए, इस तरीके से गोल्डन ब्राउन ना आ जाए। यहाँ पे हमारी आटा अच्छे से भुन चुकी है। गैस को फ्लेम को ऑफ करेंगे और हम आटे को ठंडा करेंगे। तब तक हम क्या करेंगे, जितने भी ड्राई फ्रूट्स हैं ना, इन्हें हम थोड़ा सा दरदरा कूट लेंगे, ठीक है ना। इसे आप मिक्सर जार में भी कूट सकते हो या फिर इस तरीके से आप जिसमें हम चाय बनाने के लिए अदरक कूटते हैं उसमें भी हम कूट कर तैयार कर सकते हैं। बॉल में पहले ही हमने तिल लेके रखी हुई थी ड्राई रोस्ट करके, उसी में हमने नारियल डाल ली है। इसके बाद अब हल्का सा कूट लेंगे हम बादाम को। आप मिक्सर में भी ग्राइंड कर सकते हो दरदरा, ठीक है ना। देखिए बादाम हो चुकी है, दरदरा से कूट चुके हैं। अब इसी तरीके से हम काजू को भी कूट लेंगे।
जन्माष्टमी में इस प्रसाद को बनाकर भगवान को ज़रूर से भोग लगाइएगा। इस प्रसाद को आप सत्यनारायण पूजा में, किसी भी व्रत कथा में या फिर आप अपने घर में प्रसाद चढ़ाने के लिए भी बनाकर रख सकते हो और ये ख़राब भी नहीं होती है। आप महीने दो महीने स्टोर करके आराम से रख सकते हो। हाँ, अगर आपको बहुत दिन तक स्टोर करनी है तो आप किशमिश ना डालें, बाकी ड्राई फ्रूट्स डाल लें, ठीक है। आपको और भी जितनी ड्राई फ्रूट्स पसंद है आप वो डाल सकते हैं, मैं पहले ही बता रही हूँ, ठीक है। तो बस इसी तरीके से सारी चीज़ें हम कूट लेंगे हल्का हल्का। यहाँ पे हमने काजू बादाम भी कूट के डाल ली है, यहाँ पे गोंद भी हम कूट ले रहे हैं। अब मखाने को भी हल्का सा कूट लेंगे। सारी चीज़ें बहुत अच्छे से रोस्ट हो चुकी है, क्रंच आ चुकी है, तो बहुत जल्दी कूट जाती है। बस थोड़ा सा टूट टूट जाए इतना ही हमें चाहिए, बहुत ज़्यादा पाउडर नहीं बनाना है। सारी चीज़ें हमने कूट के डाल ली है, अब इन्हें आपस में मिला लेंगे और ठंडी हुई आटा भी हम मिला लेंगे। यहाँ पे सारी ड्राई फ्रूट्स आपस में मिल चुकी हैं। अब हम क्या करेंगे, इसमें आटा डाल लेंगे। आटा ठंडी हो चुकी है। आटे को ठंडा इसलिए हमें ठंडा करना है ताकि इसमें हम चीनी मिला सकें। यहाँ पे हम चीनी यूज़ नहीं करेंगे, चीनी का पाउडर यूज़ करेंगे या चीनी का बुरादा यूज़ करेंगे। आपको मार्केट में बहुत इजीली चीनी का बुरादा मिल जाती है और आप चीनी का बुरादा घर पे ही बहुत आसानी से बना सकते हो। इसकी भी रेसिपी मैं बहुत जल्द आपके साथ शेयर करूँगी। अब हम ड्राई फ्रूट्स और आटा अच्छे से मिला लेंगे। जब ये सारी चीज़ें आपस में अच्छे से मिल जाए तब हम क्या करेंगे, चीनी का बुरादा यूज़ करेंगे। आपके पास चीनी का बुरादा ना हो तो आप चीनी का पाउडर यूज़ करें, घर पे बनाकर पीस लें चीनी को मिक्सर में और डाल लें। नहीं तो आप गुड़ में, गुड़ की जो पाउडर वाली आती है ना, आप उसे भी यूज़ कर सकते हो। बहुत ही खाने में टेस्टी लगती है। आप जैसा अच्छा लगे, आपको जो टेस्ट अच्छा लगे, आप वैसे ही चीज़ों को बनाकर तैयार करें। यहाँ पे दो कप आटा और बहुत सारी ड्राई फ्रूट्स के लिए हम एक कप चीनी यूज़ करेंगे, ठीक है ना जी। देखिए मैंने आधा डाल लिया था और थोड़ी सी जो बचा के रखी थी वो भी मैं डाल ली हूँ। तो आप अपने स्वाद और मिठास के हिसाब से भी आप डाल सकते हो, ठीक है। तो अब हम आपस में सारी चीज़ों को मिला लेंगे और हमारी प्रसाद रेडी है। अब इसको हम भोग लगाने के लिए निकाल लेंगे। याद रखें, जब भी आप बाल गोपाल के सामने भोग लगाएं तो इसमें तुलसी का पत्ता डालें, ठीक है ना। डालकर ही मिलाकर आप भोग लगाएं। इसे आप घर में भी बनाकर रख सकते हो, बच्चों को नई जो मॉम बनती है उन्हें खिला सकते हो। बहुत हेल्दी होती है, खिलाई भी जाती है ये। ये हमारे बॉडी को ताकत भी देती है। दोस्तों, अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी हो, प्रसाद अच्छी लगी हो तो इस जन्माष्टमी ज़रूर बनाकर बाल गोपाल को प्रसाद लगाएं। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। मुझसे मिलने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें। अपना ख्याल रखें। Bye bye, take care.